यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
टीकमगढ़ में BJP के पदाधिकारियों की ओर से आतंकवाद और Congress का पुतला दहन किया गया। BJP के पदाधिकारियों ने पुरानी नगरपालिका कटरा बाजार चौराहे पर आतंकवाद और Congress पार्टी का पुतला जताया। साथ ही पुतला दहन के मौके पर भारी पुलिस बल की तैनाती भी रही। पुलिस ने पुतला दहन करने के लिए मना किया, लेकिन पदाधिकारी नहीं माने और आतंकवाद और Congress के खिलाफ नारेबाजी करते हुए पुतला फूंक दिया। इस दौरान BJP पदाधिकारियों की ओर से कहा गया कि Congress के पूर्व सीएम Digvijy Singh ने आतंकी देश पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की तारीफ की और सर्जिकल स्ट्राइक पर प्रश्न चिन्ह खड़े किए। BJP अध्यक्ष अखिलेश अयाची ने कहा कि Digvijy Singh को देश और सेना से माफी मांगनी चाहिए। Digvijy Singh के बयान के बाद ये रोष कार्यकर्ताओं में बना हुआ है। BJP कार्यकर्ताओं ने दरअसल उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक पर यह बयान दिया था, जिसके बाद BJP कार्यकर्ताओं का कहना है कि उन्हें सेना से माफी भी मांगनी चाहिए अपने इस बयान को लेकर। Congress और आतंकवाद ये दोनों पुतले दहन करने के लिए पहुंचे थे BJP कार्यकर्ता। सड़क पर उनका ये प्रदर्शन देखा जा सकता है। आपको बता दें, टीकमगढ़ से ये वाकया सामने आया है। दिग्विजय के बयान के बाद BJP कार्यकर्ताओं का यह आक्रोश बढ़ता चला गया। आतंकवाद और Digvijy Singh का पुतला दहन करने के लिए पहुंचे थे ये BJP कार्यकर्ता। इस दौरान झड़प भी हुई। दरअसल उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर एक बयान दिया था, जिसके बाद BJP कार्यकर्ताओं का कहना है कि उन्हें माफी मांगनी चाहिए और इसी के चलते BJP कार्यकर्ताओं ने रोष जताते हुए सड़कों पर अपने प्रदर्शन को तेज कर दिया। रोष व्यक्त करने के लिए Congress और आतंकवाद का पुतला फूंकते हुए नजर आए BJP कार्यकर्ता। मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ से ये मामला सामने आया है, जहां पर Digvijy Singh के बयान के बाद BJP कार्यकर्ता भड़कते हुए नजर आए।